ये आकाशवाणी है। प्रस्तुत है कार्यक्रम सुर्खियों में। इसके अंतर्गत सुनिए जम्मू-कश्मीर और हरियाणा के विधानसभा चुनाव परिणामों पर परिचर्चा। इसमें भाग ले रहे हैं राजनीतिक विश्लेषक N. K. Singh और आकाशवाणी सलाहकार Umesh Chaturvedi. कार्यक्रम का संचालन कर रहे हैं Harsh Ranjan.
नमस्कार। हरियाणा और जम्मू-कश्मीर विधानसभा चुनाव के नतीजे अब लगभग आ चुके हैं। अब तक प्राप्त खबरों के हिसाब से हरियाणा में 90 में से अब तक 88 सीटों के परिणाम घोषित हो चुके हैं। भारतीय जनता पार्टी ने सैंतालीस सीटों पर जीत हासिल की है, एक पर बढ़त चल रही है। कांग्रेस को 36 सीटें मिली हैं, एक पर कांग्रेस के उम्मीदवार आगे चल रहे हैं। इंडियन नेशनल लोकदल को दो सीट पर कामयाबी हासिल हुई है, जबकि तीन सीट निर्दलीय उम्मीदवारों के खाते में गई है। भाजपा नेता और मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी ने लाडवा सीट जीत ली है। कांग्रेस नेता और पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा रोहतक की गढ़ी सांपला किलोई सीट पर विजयी रहे हैं। कांग्रेस की विनेश फोगाट ने जुलाना सीट जीती है। भाजपा के निखिल मदान ने सोनीपत सीट पर विजय प्राप्त की है। गन्नौर सीट पर निर्दलीय उम्मीदवार देवेंद्र कादयान को सफलता हासिल हुई है। और जम्मू-कश्मीर के नतीजों पर भी नजर डाल लेते हैं। विधानसभा चुनाव में नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस गठबंधन जो है इसने पूर्ण बहुमत हासिल कर लिया है। नेशनल कॉन्फ्रेंस ने बयालीस सीटें जीती हैं, कांग्रेस को छह सीट मिली है। भाजपा उनतीस सीटों पर विजयी रही है। पीडीएफ ने तीन और आम आदमी पार्टी, जम्मू-कश्मीर पीपल्स कॉन्फ्रेंस तथा सीपीआईएम ने एक एक सीट पर सफलता हासिल की है। निर्दलीय उम्मीदवारों ने सात सीटों पर सफलता हासिल की है। जम्मू-कश्मीर में भी नब्बे विधानसभा की सीटें हैं। इस बारे में बातचीत करने के लिए हमारे साथ दो खास मेहमान मौजूद स्टूडियो में। N. K. Singh, वरिष्ठ पत्रकार और राजनीतिक विश्लेषक, बहुत बहुत स्वागत सर आपका।
धन्यवाद।
और Umesh Chaturvedi, उमेश बहुत बहुत स्वागत आपका, आकाशवाणी सलाहकार। शुरू करता हूं N. K. Singh साहब आपसे। आ, आ, जम्मू-कश्मीर पर हम बाद में आएंगे, पहले हरियाणा पे हम चर्चा कर लेते हैं अपने कार्यक्रम सुर्खियों में। एक जो उम्मीद आ, मीडिया में जताई गई थी, जो एग्जिट पोल्स आए थे, उसके हिसाब से आ, कांग्रेस को बढ़त दिखाई गई थी और भारतीय जनता पार्टी ने जो सीटें जीती हैं उससे कम आकलन किया गया था। आपको क्या लगता है कि वहां पर गलती हुई थी या जो कह रहे थे कि बीजेपी के लिए एंटी इनकम्बेंसी है, दरअसल वो एंटी इनकम्बेंसी नहीं, प्रो इनकम्बेंसी थी जिसको लोग पकड़ नहीं पाए?
बिल्कुल सही कहा आपने। अगर आप देखें तो इसकी सेफोलॉजिकल एनालिसिस, इसकी इकोनॉमिक एनालिसिस, सोशल एनालिसिस, अगर इन तीनों को देखें तो सब पे फेल रहे। जितने भी पोलस्टर्स थे, जितने पॉलिटिकल, मैं अपने को इंक्लूड करके कहता हूं कि वो सारे असर, ये चौंकाने वाला था और शायद भारत के इतिहास में ये इतना बड़ा फेल्योर ये था। 2024 का जो अभी आम चुनाव हुआ उसमें भी फेल रहे थे, लेकिन उसको हम मान सकते हैं कि डायमेंशन बहुत बड़ा था, तो उसमें कई वेरिएबल्स होते हैं जो आपको नहीं फैक्टर इन कर पाते हैं। लेकिन हरियाणा तो एक छोटी सी जगह थी, क्या हुआ कि वहाँ पे आपने एकदम रिवर्स पोजीशन दिखाई थी। टू थर्ड्स मेजॉरिटी ये प्रेडिक्शन बाई एंड लार्ज था। कम से कम इतना तो था ही कि नहीं, बहुत आसानी से कांग्रेस सरकार बना रही है। और बल्कि यूँ कहा गया कि साहब कहीं बीजेपी, और ये माना गया था कि बीजेपी में प्रधान प्रधानमंत्री अगर कम रैली कर रहे हैं तो इसका भी कारण यही है कि शायद यहाँ पे इन्होंने मान लिया है कि यहाँ पे अच्छी स्थिति नहीं है, जम्मू में ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं जम्मू कश्मीर में। इन सबको धता बताते हुए अचानक ये क्या हुआ कि ये इलेक्शन रिज़ल्ट जो आ रहे हैं, ये सारे एक्सपेक्टेशन, सारी एनालिसिस को डिफाई करते हैं। तो ये अपने आप में आने वाले दिनों में एक बड़ा, बहुत बड़ा सोशियोलॉजिकल एनालिसिस का कारण बनेगा। अब जैसे कि मैक्रो एनालिसिस में हम कह सकते हैं कि साहब ये जाट जाट वर्सेस नॉन जाट रहा, लेकिन सवाल यह है कि तब फिर जो लोकसभा का चुनाव हुआ था उसमें बीजेपी को क्यों मिले थे कम? पाँच पाँच अगर हो गया तो उस समय जबकि प्रधानमंत्री, अब जानते देश के सबसे पॉपुलर लीडर मोदी जी हैं और उन्हीं का चुनाव था, वो प्रधानमंत्री चुना जाता है लोकसभा इलेक्शन से, उसमें कम वोट मिले और जो असेंबली का इलेक्शन है उसमें बीजेपी को ज़्यादा मिल रहे हैं। तो ये पैराडॉक्स मेरे ख्याल से आने वाले दिनों में न केवल सेफोलॉजिकल एनालिसिस के लिए बल्कि पॉलिटिकल साइंस के लिए एक स्टडी का सब्जेक्ट होगा।
जी। बिल्कुल, दरअसल दोनों को, कांग्रेस को और भारतीय जनता पार्टी दोनों के वोट परसेंटेज भी बढ़े हैं पिछली बार के मुकाबले, और सीटों की संख्या भी विधानसभा में बढ़ी है,
बड़ा अच्छा आपने कहा, छोटी पार्टीज़ खत्म हो गई हैं, वर्चुअली खत्म हो गई हैं।
खत्म हो गई है।
तो ये मैसेज है कि ये आया राम गया राम का जो 67 का कल्चर था यहाँ पे था और इसको जनता ने लाइक नहीं किया।
जी।
लेकिन आपने बिल्कुल सही कहा कि नेक एंड नेक ये जो था इस समय जो हुआ है 0.4 परसेंट या छह परसेंट, पॉइंट सिक्स परसेंट का अंतर है,
पॉइंट एट परसेंट का पॉइंट एट
0.8 परसेंट क्या
पॉइंट एट परसेंट।
परसेंट का अंतर है।
जी।
तो इतना इतना कम अंतर है और इसमें सीटों में गैप ज़्यादा हो जाता है और ये होता है बाईपोलर अरेंजमेंट में ये सीटों या एक, एक गैप होता है सीट और परसेंटेज, इसका ये टू एन स्क्वायर के क्यूब लॉ फॉर्मूले से चलता है। लेकिन ये उससे भी आगे निकल गया है। अगर 36 या 37 कांग्रेस को मिल रही हैं और इनको 48 मिल रही हैं तो ये अपने आप में एक बड़ा है।
उससे भी आगे निकल गया है 11 सीटों का। उमेश के पास आते हैं। आपने चुनाव से पहले उमेश एकमात्र ऐसे शख्स हैं शायद जिन्हें मैंने पढ़ा जो लगातार ये कह रहे थे कि ये आंकड़े जमीनी जो हकीकत हैं उससे मेल नहीं खाते हैं। तो कहीं ना कहीं इनका ये कहना था कि बीजेपी जो है वो कहीं इससे ज्यादा सीटें लाएगी। तो उमेश, क्या वजह रही आपके एनालिसिस की?
इसकी एक बड़ी वजह यह है कि हरियाणा में जो सबसे बड़ा जो एक वोट बैंक है, जाट वोट बैंक जिसको कहते हैं, और तेईस चौबीस परसेंट है, वो बड़ा मुखर है।
और हमारी मीडिया के साथ एक बड़ी दिक्कत आजकल हो गई है कि हम जो मुखर होता है उसकी बात बहुत ज़्यादा सुनते हैं और जब सुनते हैं तो उसकी बात ज़्यादा करते हैं। मुझे लगता है कि यहाँ मीडिया फेल कर गया और ये पहली बार नहीं हुआ। आप याद कीजिए 2019 के भी विधानसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी के लिए कुछ वैसे ही प्रिडिक्शन किए गए थे एग्जिट पोल में, जैसा इस बार कांग्रेस के लिए किया गया था।
सत्तर सीटें तब दे रहे थे बीच।
बिल्कुल सत्तर सीटें, जो सबसे कम दे रहा था वो भी छप्पन सीटें दे रहा था, लेकिन हुआ क्या, 41 पर, इकतालीस सीटों पर भारतीय जनता पार्टी अटक गई। ये छत्तीसगढ़ में भी हुआ। आप देखिए वहां किसी ने भी भूपेश बघेल को हराते हुए नहीं दिखाया था, लेकिन क्या हुआ वहां? ऐसा क्या हो रहा है कि जो मीडिया है इसको सोचना पड़ेगा कि वो मुखर वोटरों के प्रभाव में क्यों आ जाता है। मुखर वोटर, अगर हम मान लेते हैं कि जाट वोट बैंक है, या बिहार में आप देखेंगे खास वोट बैंक को भी इसी तरह से 2015 में किया गया था। वहां बताया जा रहा था कि भारतीय जनता पार्टी क्लीन स्वीप कर रही है, लेकिन नतीजे जब आए थे 15 नवंबर 2015 को, यह संजोग ही है कि हमारे साथ बैठे हुए हैं, ये हमारे संपादक थे उस समय N. K. Singh जी, तो क्या नतीजे आए थे? बिल्कुल उलट नतीजे आए थे। तो इसकी एक बड़ी वजह यह है, मुझे ऐसा लगता है बीइंग ए जर्नलिस्ट, कि हम मुखर वोटरों पर बहुत ज्यादा भरोसा करने, करने लगते हैं। मुझे लगता है कि मीडिया वाला होने के नाते मुखर वोटर की बजाय जो चुप वोटर है, गांव में भी आपने देखा होगा, शहरी क्षेत्रों को तो छोड़ दीजिए, बहुत एक बड़ा वर्ग होता है जो चुप रहता है, उसको आप कुरेदेंगे भी तो भी नहीं बोलेगा कि क्या हमको करना है क्या नहीं करना है। मुझे लगता है कि वहां जो साइकोलॉजी है उस साइकोलॉजी को पढ़ने में हमारी जो मीडिया है या जो सेफोलॉजिस्ट हैं वो गड़बड़ हो रहे हैं, और इसका एक साफ साफ संकेत अब दिख रहा है। आप लोकसभा चुनाव में भी देखिए, किसी ने ये नहीं कहा था कि क्लियर मेजॉरिटी से नीचे आएगी भारतीय जनता पार्टी। बाद के दो मध्य प्रदेश में किसी ने सोचा भी नहीं था। इसी तरह से जिस दिन लाडली बहना योजना 10 जून 2023 की घटना मुझे याद है, जबलपुर में मैं वहां था, उस दिन तक तो लोग कह रहे थे कि बस इस योजना को लागू करो, कुछ नहीं होने वाला है, लेकिन नतीजे क्या है? मध्य प्रदेश अकेला राज्य रहा जहां उनतीस सारी सीटें लोकसभा की जीती और विधानसभा में भी भारी बहुमत से जीता। तो मुझे लग रहा है कि कहीं ना कहीं प्रोफेशनलिज्म में भी कुछ लैकुना है, कुछ कमी है, उसकी ओर ध्यान देना पड़ेगा। आप जनता के नब्ज को ठीक से नहीं पकड़ पा रहे हैं।
जी।
और एक चीज और भी है कि जो मुखर वोटर है तेईस परसेंट है, लेकिन आप ये कैसे भूल जाते हैं कि वहां थर्टी फाइव परसेंट, पैंतीस परसेंट जो ओबीसी वोट बैंक है, जो नायब सिंह सैनी जिसका प्रतिनिधित्व कर रहे हैं, वो कैसे अपने जब आज के दौर में हर जातियां, हर समुदाय अपने अपने लीडरशिप को उभारने के और उसके पीछे खड़ा होने के एक दौर में चल पड़ा है और चल पड़े हैं, तो उसमें कैसे आप इग्नोर कर सकते हैं? मुझे लगता है यहां चूक हुई है।
बिल्कुल N. K. Singh साहब, जैसा उमेश बता रहे हैं कि जो मुखर वोटर हैं उनकी आवाज तो सब जगह सुनाई देती है, लेकिन असली उनकी आवाज हम नहीं सुन पाते जो बड़े खामोश वोटर हैं, और यही कुछ हरियाणा में हुआ है। इसके अलावा आपको क्या लगता है कि जो तीन मुद्दे वहां बहुत चलाए जा रहे थे, यूं कहें, जिसकी वजह से एंटी इनकम्बेंसी शो की जा रही थी मुखर वोटरों से, एक तो किसानों का मुद्दा था, एक पहलवानों का मुद्दा था और एक जवानों का मुद्दा था अग्निवीर को लेकर, क्या ये तीनों मुद्दे जनता की नजर में, वोटरों की नजर में फेल नजर आए?
बड़ा अच्छा सवाल है हर्ष जी। आ, जो उमेश कह रहे हैं उसमें कहीं कोई मत मत, मत वैभिन्य का कोई सवाल नहीं उठता। बिल्कुल सही है कि हमारे जो टूल्स हैं पोल असेसमेंट्स के, वो टूल्स हमारे सही नहीं है। या तो हम एक अभिजात्य वर्गीय चरित्र लेके जाते हैं और वहां नीचे जो डॉर्मेंट फीलिंग्स है उसको हम पकड़, या वो आपसे वो शेयर नहीं करता। भाई आप बड़ी सी आप एक गाड़ी से जाते हैं, फाइव स्टार से आप उतरते हैं और सीधे गांव में चले जाते हैं और अर्ध अंग्रेजी में पूछते हैं, तो वो आपके साथ यकसा नहीं होता, मतलब एक यूनिसन नहीं होता। तो ये पॉसिबल बिल्कुल है और ये सत्तर साल से चल रहा है, कोई आज का नहीं है। हमारी पत्रकारिता को शायद नई ट्रेनिंग की जरूरत है, लेकिन इसको छोड़ दें तो ये जो तीनों मुद्दे आपने बताए, डेमोक्रेसी में माना जाता है कि गवर्नमेंट वेलफेयर के लिए होती है और वो मतदाता क्या चाहता है, जनता क्या चाहती है, उसके वेलफेयर के लिए काम करता है, जो वेलफेयर स्टेट का कंसेप्ट है। जाहिर है अगर महंगाई तीन सौ रुपए किलो दाल है तो क्या जनता को मुतासिर नहीं होना चाहिए? इसके हिसाब से नाराजगी नहीं होनी चाहिए? अनएम्प्लॉयमेंट अगर है, जो कि है, जिसको कि आप डिनाई नहीं कर सकते, और यही अनएम्प्लॉयमेंट है जिसने कि 2024 में आपको कम वोट दिए और कम वोट की वजह से हुआ ये कि आप सीटें आपको कम पड़ गई। तो ये अगर स्थिति है तो ये एक बेसिक रूल है पूरे वर्ल्ड के डेमोक्रेसी का कि ये वेरिएबल्स जैसे इकोनॉमिक वेलबींग, महंगाई, ये चीजें असर करती हैं। फिर क्या हुआ हरियाणा में? क्या अचानक दाल, नॉन जाट को दाल सस्ता मिलने लगा? ऐसा तो नहीं हुआ। दाल अगर तीन सौ रुपए किलो है, कल का रेट है दो सौ चौरानवे रुपए किलो अरहर की दाल, अगर दाल आपको दो सौ चौरानवे, गोभी चालीस रुपए का ढाई सौ ग्राम मिल रहा है, तो ये क्या नॉन जाट को सस्ता मिलता है?
जी।
तो उसने क्यों वोट दिया? अगर नॉन मान लें कि जाट वर्सेस नॉन जाट हो गया,
और जाटों ने भी वोट दिया, क्योंकि अगर हम जाट लैंड को देखें, जो जाट एरिया कहते हैं, वहां से भी छह सीटें आई हैं।
बिल्कुल सही है, हाँ छह सीटें आई हैं।
इस पे इस पे N. K. Singh साहब चर्चा हम जारी रखेंगे। अभी ये है उमेश, आपसे जरा थोड़ी सी जम्मू-कश्मीर के बारे में चर्चा हो जाए, क्योंकि सुर्खियों में जो कार्यक्रम है इसमें तीन मिनट ही बचे हैं, कि जम्मू-कश्मीर में क्या मुद्दे हावी रहे, वहां एनसी और कांग्रेस की सरकार बन रही है।
देखिए, मैं वहाँ मुद्दों से ज़्यादा दोनों क्षेत्रों के जो चारित्रिक विशेषताएं हैं उस पर चर्चा करना चाहूंगा।
जी, बहुत संक्षेप में।
आप देखिए कि जो कश्मीर घाटी है वहां सैंतालीस सीटें आती हैं और जम्मू घाटी है जो तैंतालीस सीटें हैं, और जम्मू-कश्मीर का भारत में जो विलय हुआ है उसमें जम्मू क्षेत्र से उठी आवाज का बड़ा योगदान रहा है। प्रजामंडल वहीं बना था और वहीं से आंदोलन शुरू हुआ था, तो वहां तो भारतीय जनता पार्टी का एक तरह से कहें तो प्रभाव रहा है, लेकिन हालांकि वो प्रभाव भी पूरी तरह नहीं दिख रहा है। तैंतालीस सीटों में वो जो सीटें वो जीते हैं उसमें से अट्ठाईस उनतीस सीटें जो जीते हैं उसमें से अट्ठाईस सीटें उसी इलाके से आई हैं। तो मुझे ऐसा लगता है कि वहां उनका प्रभाव थोड़ा तो कम हुआ है, लेकिन ये है कि हम देख रहे थे बार बार जो साम, सामने हमारे रिपोर्टिंग आ रही थी कश्मीर घाटी से, तो लोग ये मानने को तो तैयार थे कि 370 हटने से वहां अमन आया है, चैन आया है, लेकिन हमें हिंदू राज नहीं चाहिए, खुल के बोल रहे थे।
जी।
तो वो साफ लग रहा था कि वहां क्या होने जा रहा है। तो जम्मू-कश्मीर में एक मैं कहना चाहूंगा कि भारतीय जनता पार्टी का जनसंघ के जमाने से कोर इशू रहा है अनुच्छेद 370 हटाना, कोर इशू रहा है राम मंदिर।
जी।
लेकिन आप देखेंगे कि बाबरी ध्वंस के बाद जब चुनाव हुआ था उत्तर प्रदेश में तो भारतीय जनता पार्टी चुनाव हार गई थी। और इसी तरह से अभी फैजाबाद में देख लीजिए, राम मंदिर बनने के बाद भी हारी है, और जम्मू-कश्मीर में लाने के बाद भी 370 हटाने के बाद भी भारतीय जनता पार्टी को वैसी सफलता नहीं मिल पाई है।
जी।
मुझे लग रहा है कि इस एंगल से भी देखना चाहिए।
नहीं मिली है। इसी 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 पर आपकी राय N. K. Singh साहब।
बिल्कुल सही है। देखिए, पोलराइजेशन है और वो रीजनल वेरिएशन है। अगर आप घाटी में देखेंगे तो घाटी की सैंतालीस सीटें हैं और सैंतालीस पे मिल रहा है, और अड़तालीस सीटें अगर मिली हैं तो बीजेपी को यह सोचना होगा कि जम्मू रीजन में जहां से तैंतालीस सीटें आती हैं वहां पे उसने इससे बेटर परफॉर्म किया होता, वो नहीं हो पाया है। तो बीजेपी को यहां पे अपने लिए एक इंट्रोस्पेक्शन करने की जरूरत है।
भी <clears throat> इंट्रोस्पेक्शन करने की जरूरत है। फिलहाल सुर्खियों में कार्यक्रम का वक्त समाप्त हो रहा है, इतना ही। आप सभी श्रोताओं से आग्रह है कि वो जुड़े रहें, हम अपनी चर्चा को आगे जारी रखेंगे।
अभी आप सुन रहे थे जम्मू-कश्मीर और हरियाणा के विधानसभा चुनाव परिणामों पर परिचर्चा। इसमें भाग ले रहे थे राजनीतिक विश्लेषक N. K. Singh और आकाशवाणी सलाहकार Umesh Chaturvedi. कार्यक्रम का संचालन कर रहे थे Harsh Ranjan. ये कार्यक्रम आकाशवाणी के समाचार सेवा प्रभाग द्वारा प्रस्तुत किया गया। इसे आप हमारे mobile app NEWS ON AIR और YouTube channel NEWS ON AIR OFFICIAL पर भी सुन सकते हैं। इस कार्यक्रम के संबंध में अपनी प्रतिक्रिया आप हमें ईमेल या व्हाट्सएप के माध्यम से भेज सकते हैं।